kumari selja एक वरिष्ठ Congress नेता, लोकसभा सांसद और एक प्रमुख दलित चेहरा है। शैलजा पहली बार 1991 में सिरसा से लोकसभा के लिए चुनी गईं। यह निर्वाचन क्षेत्र उन्होंने 1996 के चुनावों में बरकरार रखा था। 2009 में अंबाला से लोकसभा के लिए चुने जाने के बाद उन्हें सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री नियुक्त किया गया। आपको बता दें, वह 2014 से 2020 तक राज्यसभा की सदस्य थी। 2024 के भारतीय आम चुनाव में वह सिरसा निर्वाचन क्षेत्र से फिर से लोकसभा के लिए चुनी गईं। kumari selja Congress पार्टी की सदस्य हैं, लेकिन अभी हाल ही में Haryana चुनाव से पहले कांग्रेस के भीतर दरार की खबरों के बीच पार्टी नेता रणदीप सुरजेवाला ने सोमवार को घोषणा की कि सिरसा की सांसद शैलजा 26 सितंबर से शुरू होने वाले राज्य में पार्टी के चुनाव अभियान में शामिल होंगी। लेकिन शैलजा और पूर्व मुख्यमंत्री भूपिंदर सिंह हुड्डा के बीच अनबन का अनुमान लगाया जा रहा था। ऐसी व्यापक अफवाहें थी कि टिकट वितरण पर वरिष्ठ नेतृत्व के साथ मतभेदों के कारण शैलजा पार्टी छोड़ सकती हैं या खुद को अभियान से दूर कर सकती हैं। और इसका फायदा उठाते हुए BJP के वरिष्ठ नेता manohar lal khattar ने शैलजा को BJP ज्वाइन करने का खुला निमंत्रण दिया। खट्टर ने कहा, कांग्रेस में बहुत अंदरूनी कलह है और उनके सीएम चेहरे को लेकर कोई स्पष्टता नहीं है। घर पर हमारी दलित बहन शैलजा बैठी है। लोगों का एक बड़ा वर्ग आज यह सोच रहा है कि उन्हें क्या करना चाहिए। कई लोग उनसे नाराज थे और हम उन्हें BJP में ले आए। हम एक प्रस्ताव के साथ तैयार हैं और अगर वह शैलजा आती है तो हम उसे शामिल करने के लिए तैयार हैं। रैली के बाद मीडिया से बात करते हुए खट्टर ने कहा, यह संभावनाओं की दुनिया है और संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता है। सही समय आने पर सब पता चल जाएगा। ये इशारा काफी लोगों के मन में ये शक पैदा कर रहा था कि शायद शैलजा BJP ज्वाइन कर सकती हैं। लेकिन एक नई अपडेट में सामने आया है कि शैलजा ने भाजपा में शामिल होने की किसी भी संभावना से इनकार किया है। शैलजा ने एक इंटरव्यू में कहा कि भगवा पार्टी Haryana में एक घटती ताकत है और वह कांग्रेस के प्रति वफादार रहेंगी।